नमस्कार विद्यार्थी मित्रो, जय हिंद, जय भारत, मित्रो, आजे आपने युनिट 7, रिड 2, जेनू नाम छे, फर्स्ट एड, फर्स्ट एड, एटले प्राथमिक शारवार, तो हवे आपने आ युनिट ना लेक्चर वन नी शरुवात करिये. फर्स्ट एड, is the immediate medical help given to an injured person. उल्टे थी, इजाग्रस्त व्यक्तिने अपायली, तातकालिक medical help एटले फर्स्ट एड, क्यारे, before he or she is taken to the hospital. इजाग्रस्त व्यक्तिने अपायली तातकालिक medical help एटले फर्स्ट एड, फर्स्ट एड helps to make sure. फर्स्ट एड, एख खात्री करवामा मदद करेचे, make sure, एटले खात्री करवी. तो प्रात्मिक शारवार एख खात्री करवामा मदद करेचे, के injured person is safe and comfortable. के इजाग्रस्त व्यक्ति एश्लाम्मत अने आराम दायक स्थिती माँचे. टिल एट डोक्टर केन हेल्प, डोक्टर नी मदद आवे तियां सुधी. इजाग्रस्त व्यक्ति, शलाम्मत अने एकदम राहत दायक स्थिती माँचे एक खात्री करवामां फोस्ट एड मदद करेचे. इन केश ओफ मेजर एक्सिडेंट, मुख्य अकस्मातोना किशाओमा, फोस्ट एड गिवन दूरिंग धो फोस्ट अवर, पहली कल्लाग दरम्यान अपायली शारवारे, मुख्य अकस्मातोना किशाओमा, प्रथम कल्लाग दरम्यान अपायली शारवारे, एज सेवड मेनी लाइव्स, इने घणी जिन्दगीवो बचावी छे. Different injuries have to be treated differently, जुदी जुदी इजावनी शारवार जुदी जुदी रिते करी शकाई छे. Before giving first aid, प्राथमिक शारवार आफ्ता पहला, Wash your hand well with soap and water. शाबू अने पाणी थी, तमारा हाथ शारिरी ते धोई नाखो. कोई ने तमे प्रार्थमिक शारवार आपो, ए पहला तमारा हाथ व्यवस्थित धोई नाखो. This is done, आवू करवामा आवेशे, To prevent germs from entering the wounds, के घानी अंदर प्रवेश्ता जीवाणुओने अटकावा माटे, Wound अटले घा, अने germs अटले जीवाणू, प्राथमिक शारवार एटले आपवामा आवेशे, शामाटे, के घानी अंदर प्रवेश्ता जीवाणूओने अटकावी शकाई, तो जुदा जुदा किश्चाओं माँ अवेशे अपड़े प्रार्थमिक शारवार जुईए, पेलो, बर्न्स, एटले के दाजुवते हैं, बर्न्स आर कोश्ड बाई फायर, बोइलिंग वोटर, स्टीम, फायर क्रेकर्स, शम केमिकल्स और होट अबजेट्स, आग, उकर्तु पाणी, स्टीम, एटले के वराड, फायर क्रेकर्स, एटले के फटाकडावो, अमुक प्रकार्ना केमिकल्स, अथवा तो गरम वस्तुवती, दाजवानू कारान बने हैं चे, burns can be very painful, painful एटले दर्द जनक, दाजू एक खुबज दर्द जनक बनी शके, and cause a lot of damage, डेमेज एटले नुक्षान, दाजू एक खुबज दर्द जनक बनी शके, अने खुबज नुक्षान नुकारण बनी शके, if they are not treated properly, जो तेनी योग्या रिते शारवार करवामा आवेली न होई, तो फरिथी पाठनी शर्वात करिये, इजा पामेला व्यक्तिने ओस्पिटले लईजवामा आवे, ए पहला तेने अपायली तातकाली मेडीकल मदद, एटले प्राथमीक शारवार, इजा ग्रश्त व्यक्ति डोक्टरनी मदद आवी शके, तिया सुधी सलामत अने राहत दायक स्थिती माँ छे, एक खात्री करवा माटेज प्राथमीक शारवार मदद करेशे, मुख्य अकस्मतों ना किस्चाव मा, प्रथम कल्लाज दरम्यान अपायली प्राथमीक शारवारे घणी जिन्दगी ओ बचावी लिदी छे, जुदी-जुदी इजावनी शारवार जुदी-जुदी रिते करवा माँ आवे छे, प्राथमीक शारवार आपता पहला शाबू अने पाणी थी तमारा हाथ ने धोई नाको, खानी अंदर प्रवेश्ता जीवानु अने अटकावा माटे ज आउ करवा माँ आवेशे अवे पेली जा बन्स एटले के दाजू आग उकरतू पाणी वराड फटाकडा अमुक रशायनो अन गरम वस्तू थी दाजवानु कारण बनेशे दाजवू एक खुबज दर्द जनक होई सके अने खुबज नुक्षान नुकारण बनेशे चो एनी योग्यारिते शारवार करवा माँ आवेली न होई तो आगडवती है फर्स्ट सव प्रथम रिमू क्लोथिंग एक कपडाने दूर करो वीच कवर्स्थ बर्न स्किन के जे दाजवली चामड़ी ने ढाके जे दाजवली चामड़ी उपरना कपडाने दूर करो थेन पाउर कोल्ड वोटर ओन धेट एरिया फोर सेवेरल मिनेट्स पाउर अटले रेडू अने शेवेरल अटले खणू सव प्रथम दाजवली चामड़ी ने जे कपड़ू ढाके छे एक पड़ाने दूर करो थेन पाउर कोल्ड वोटर ओन धेट एरिया फोर सेवेरल मिनेट्स पचे घणी मिनेटो सुधि दाजेला भाग उपर ठंडू पाणी रेडो शोकिंग धब बन पाणी इन कुल वोटर फोर 20-30 मिनेट्स वेश्थी 30 मिनिट्स उधे ठंडा पाणी मा दाजेला भाग ने डूबाडवो शोकिंग एरले डूबाडू वेश्थी 30 मिनिट्स उधे ठंडा पाणी मा दाजेला भाग ने डूबाडवो विल हेल्प रिलिव पैन ये दर्द मा राहत पोँचाडवा मा मदद करशे एनेस्थेटिक स्कीन स्प्रे चामडी बेहरी करीब मुके एवा स्प्रे एन्ड क्रीम अने एवी कोईपन क्रीम में कोल्स एन एलर्जीक रियक्षन एलर्जीनू कारण बनी शके चामडी बेहरी करी मुके वा स्प्रे जेने एनेस्थेटिक स्प्रे के वाई अने एवी कोईपन क्रीम एलर्जीनू कारण बनी शके एफ थेरार नो ओपन ब्लिष्टर ब्लिष्टर एटले फर फोलो एफ देरार नो ओपन ब्लिस्टर जो खुलो फर्फोलो न वोईतो एपलाई एंतिबायोटिक ट्रीटमेंट जन्तु रहित शार्वार्न उप्योग करो and cover it with dry bandage अने शुका पाटा थी ढाकी दो जो खुलो फर्फोलो न वोई तो एंतिबायोटिक ट्रीटमेंट नो उप्योग करो अने शुका पाटा थी अने ढाकी दियो don't use butter, ghee, petroleum, jelly or ice दाजेला भागू पर माखन, ghee, कोईपन मल्लम के बरफन उप्योग नहीं करो in case of very severe burns शक्षत रिते दाजवाना किस्वामा take the patient hospital as soon as possible दर्दीने शक्याओए एटलो वेहलो दवा खाने लई जाओ give the patient a lot of water to drink दर्दीने पिवा माटे पूश कर ठंडू पाणियापो शक्षत रिते दाजवाना किस्वामा शक्याओए एटलू वेहलू दर्दीने दवा खाने लई जाओ दर्दीने पिवा माटे पूश कर ठंडू पाणियापो मित्रो अहिया आपने आपनो प्रथम लेक्चर समाप्त करिये आउनारा लेक्चर माँ हजी आपने जुदी जुदी इजाओ अने ना इलाज विशे शिखीशू आपाठ तमने प्रेक्टिकली पन खुबज सहाई रूप थसे तो हवे आपाठ ने यहां थोभाविये वीडियो जोवा माटे सिखवा माटे औने पोतानीज प्रगती करवा माटे खुब खुब आभार खुब खुब आभार झाल